Hey guys welcome to my another blog good morning Hare Krishna. I hope so कि सब अच्छे हो। और मैं सुबह सुबह नहा भी लिया और रेडी भी हूँ, देख रहे हो जैसे कि। सो, मैं जा रही हूँ अपने दा को लेने के लिए। तो हमारे बंगाली में ऐसा एक रिवाज है कि अष्टमंगला बोलते हैं। शादी के आठ दिन बाद आ, मतलब ससुराल जाता है ना उसके बाद लेने आ, मतलब लाने के लिए कोई जाता है। सो, मैं अपना जो वृष्टि है वो और और एक दा जाएँगे। सो, इसलिए मैं नहा वहा लिया हूँ एकदम रेडी हूँ पूरा मतलब पूरा नहीं अभी तो पूरा बाकी है। सो, रेडी होता है उसके बाद चलते हैं। चलो। And that's my overall look देखो मैंने चूड़ीदार के ऊपर जीन्स पहन लिया है और ये रहा मेरा लुक कुछ ऐसा है डिसेंट सा। जस्ट एक पोनी किया है, सामने कुछ ऐसा है और my makeup just eyeliner lipstick but ये थोड़ा सा क्यूट लग रहा है मुझे, पता नहीं क्यों। और मैंने ये अंगूठी पहनी इतनी बड़ी और ये इयर रिंग्स डाले हैं। कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप लोगों को कैसा लग रहा है मेरा मेकअप। <laughs>
और यहाँ पे बहुत हवा चल रही थी कि जो कि हमें लग रही थी तो हमें यहाँ पे चीज़ करते हुए, हाई करते हुए और ये रहा दा और ये हम जाते हुए और जाने के बाद ही एक प्लेट मिष्टी थमा दिया हमको। सो मैंने थोड़ा थोड़ा करके खाया और ये था भाभी की बहन और <laughs> भैया उनको चिढ़ा रहे थे हम लोगों को। सो बस वही और खाने में बहुत कुछ था, मेरा पर तो पेट पूरा फट गया और ये हम आते हुए सब और यहाँ पे हम फिर से पगलामी करते हुए गाइस <laughs> और यहाँ पे नन्ही पड़ी हँसते हुए और फिर मैं नन्ही पड़ी के ऊपर ही सो गई देखो। <laughs> और <clears throat> मैं उसके साथ थोड़ा सा मस्ती किया एंड लिली के पानी को साफ़ किया एंड फिर से मैंने थोड़ा सा एप्पल खा लिया क्योंकि मुझे भूख लग गया था। और ये था पीठे जो कि हमारे बंगाली में बोलता है और यहाँ पे देखो हमारी नौटंकी फिर से चालू होगी। और मुझे बहुत बुरा लग रहा था कि वृष्टि कल जा रही है, हम लोगों ने बहुत मज़ाक किया और सच में वो बहुत अच्छी है। और यहाँ पे हम लिफ्ट में अपना भीड़ बढ़ाते हुए और यहाँ पे एक अच्छा सा ओपन रेस्टोरेंट था तो ये भी हमने थोड़ा सा देखा एंड उसके बाद काली बड़ी आए। सो मम्मा का दर्शन किया बहुत दिनों बाद, बहुत अच्छा लगा। और ये था और एक मंदिर जो कि हमने घूमा। सो वो उसके बाद हमारी रोल पार्टी हुई सबकी एंड उसके बाद हम घर आए और मैंने अपना मेकअप रिमूव किया।
ये मैं नहीं हूँ गाइस कोई और है। मेकअप रिमूव करने के बाद तो ऐसा ही होता है सबका हालत शायद।
और मैंने दो दिन से अपना ब्लॉग नहीं डाला, उसके लिए I am so sorry बस थोड़ा सा नेटवर्क प्रॉब्लम था एंड थोड़ा सा मेरा भी प्रॉब्लम था, इसलिए मैंने नहीं डाला। अगर ब्लॉग पसंद आए तो लाइक करना, चैनल पर नया हो तो सब्सक्राइब करना और इस साल 200 करवा दो यार प्लीज़ बस दिल से यही दुआ है। मिलता है कल, तब तक के लिए टाटा, अच्छे रहना, हरे कृष्णा, टाटा।